तो दोस्तो आज किस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि कैसे जो है आप अपने मोवाइल फॉन के मदद से कोई भी ऑनलाइन एकजाम फॉर्म फिल कर सकते हैं तो यहां पर हम हर चीज जो है स्टेप बाई स्टेप आपको करके दिखाएंगे अगर आप हमारे इस वीडियो को लास तक देखें तो आप सारा कंसेप्ट जो है आपका किलियर हो जाएगा कि मोवाइल से जो है कैसे कोई भी ऑनलाइन एकजाम फॉर्म फिल करते हैं तो दोस्तों बहुत से बच्चे ऐसे होते हैं जो गोवर्मेंट जॉब का तयारी करते हैं उसका प्रिपेशन करते हैं लेकिन जब फिल करने का टाथ है तो वो क्या करते हैं और अगर आप साइस करते तो आपको जो है जितना पाम उसमें लगता है उससे ज्यादा आपको देना परता है सौ Roy horse मिम वहाँ परवाया जाएगा तो अगर आप अपना रुपया बचाना चाहते हैं तो आज किस वीडियो को लास तक देखिए आपका जो concept है वो clear हो जाएगा यह online form रिगार्डिंग हर चीज यहां पे मैं आपको फॉन से करके दिखाने वाला हूँ तो चलिए हम बिना time गवाए अपने वीडियो को सुरू करते हैं तो देखिए कोई फी online exam form फिल करने के लिए आपके पास दो तरीका है तो पहला तरीका है कि आपके पास new जाया है तो उसके official site पे जाके जो है आप exam का form बर सकते हैं जैसे SSC railway या जो भी form निकलता है तो उसके official site पे जाके जो है आप जो है form फिल कर सकते हैं लेकिन आप एक साथ जादे competition का त्यारी करते हैं और आपको अपडेट नहीं रहता है और आप जो है उसका official site नहीं पता है आपको तो हम जो है आज किस वीडियो में आपको यह तरीका बताने जा रहे हैं जिसके मदद से जो है क Chrome browser यूज कर रहे हैं तो आप भी Chrome browser यूज किजिएगा असानी होगा तो यहां से एक search बार हमारा open हो जाता है Google open होगा तो इसके search बार में आपको search करना होगा सरकारी result तो यहां से आप सरकारी result सर्च किजिएगा यहां से आपके सामने देखिए वैसे बहुत सारे link आएगा आपको जाना है www.sarkadiresult.com इस वाले में जाना है यह आपको पहला या दुसा नमर पर option मिलेगा तो जहां पर भी मिले आपको simply इस पर आ जाना है यह जो site है यह जो website है यहां से आपको बहुत से information मिलते हैं और यहां पर हर एक जो updated form होता है वो सारा information आपको यहां पर मिल जा तो यहां तो उसके official site पर जाके check कर सकते हैं कोई भी job आता है तो नहीं तो आप यहां से आप वो सारा information अपना पता कर सकते हैं यहां से open होने दे रहा है तो देखिए यहां पर जो है मेरा site open हो चुका है आपके सामने इस तरह का page open हो जाएगा जब अगर आप open करेंगे तो इसमें आपको जो है देखिए यहां पर तीन column मिल रहा है सबसे पहले उपर में भी आपको कुछ option मिलता होगा जो की new updated कुछ apply हु से आपने एक्जाम दिया तो उसका result आता है तो वह आपको इस result वाले section में दिखाएगा किसी भी form का admit card आता है जैसे आप apply कर दे उसका admit card आया तो वह information आपको second वाले इस column से मिलता है और latest job मतलब की job कौनसी भगैंसी निकलिए नहीं निकलिए वह सारा information आपको latest job में मिलेग थोड़ा से screen को scroll down और कीजेगा तो देखिए answer की मिलेगा, slavus मिलेगा, admission, certificate, verification और कुछ important और फी link है answer की में आपको कोई भी exam देका आते हैं तो उसका answer की जैसे आप gmns का exam देका है तो आप उसका answer की जो है वह ऐसा answer की सब आपको यहाँ पे मिलेगा, slavus आपको मिलेगा ज university या कोई भी college में या कोई भी board में admission के लिए आप यह column में जा सकते हैं तो इस तरीके से कुछ और भी important आपको link यहाँ पे दिया जाता है, so हमको यहाँ पे latest job मतलब कि हम यहाँ पे job regarding बात करना है तो हम latest job वाले section में हम यहाँ पे देखेंगे, यहाँ पे आप इसको job ढून सकते हैं, आपको कौनसी vacancy में आपको fill करनी है, तो इसको scroll down करेंगे तो बहुत सारे vacancy यहाँ पे आपको मिल जाएगा, view mode पे click करेंगे तो इसका पूरा database जो है open हो जाएगा, मतलब कि कितनी vacancy आई है, सारा vacancy आपके सामने आ जाएगा, तो यहाँ से हम आपको जो ह DDS Bihar Online Form 2021 re-open करके जो option दिख रहा है, वो हम यहाँ पे fill करेंगे, उसी तरीके से आप यहाँ पे कुछ और भी fill कर सकते हैं, सेम प्रोसेस होता है, सारे form में, देखे, कोई भी form अगर आप fill करने जाएगा, तो उसमें हमको 4 step से गुजरना होता है, सबसे पहले step में आपको registration क करने के लिए, आज किस टाइम में कमपल सरी हो गया, आपका mobile नमबर और साथ ही आपका email address, email ID उतना कमपल सरी नहीं है, लेकिन जो mobile नमबर हो हमारा जरूरी हो गया है, और कई के case में अधहार नमबर भी मांगा जाता है, सबसे पहले आपको कोई भी exam का form fill करने जाएगा, च जो आपको password मिलेगा, उससे आपको login करना होता है, तीसरे step में हमको क्या करना है, जब हम login कर लेंगे, तो हमको अपना सारा document जो है, scan करके डालना होता है, जिसमें हम अपना photo, mark sheet, हमारा नाम, यह सब टाइप करके father's name, address, यह सब बहुत सी information, जो basic information है, जिसमें आपका qualification, आप का experience है, तो यह सब information आपको fill करना होता है, यह हमारा तीसरे step है, जिसमें हम अपना information fill करते है, और चौथा and सबसे last step में क्या होता है, कोई भी form अगर आप fill करने जाएंगे, तो उसमें आपको online payment करना परता है, जहां पर आपको pay करना परता है, यह हर एक के case में रहता है, किस पर आपको किसी भी तरह का payment करना नहीं परता है, तो लास्ट में आपको payment करना होता है, तो payment करके आपके सामने पीडियाप open हो जाएगा, उस पीडियाप को आपको print करना है, कैसे यह सब process करेंगे, हम हर चीज आगे आपको बताने वाले हैं, बने रही है हमारे साथ, हो सकता पहला तो आपको registration तो हर एक में करना है, document upload हर एक में करना होता है, और verification उसी को कहते हैं, और payment आपको करना ही होता है, तो यह चार step है, जो कि आपको कोई भी एक form को fill करने में करना परता है, तो यहां से हम एक करके दिखा दे रहे हैं, latest job में आपको, तो आप अपने हिसाब स जो भी form भरना है, उस पर आप जो एक क्लिक कर देंगे, जैसे हमें Indian post वाले पर करना है, तो हम यहां पर क्लिक करेंगे, इसमें आप और भी information ले सकते हैं, चलिए मैं आपको आगे बता दे रहा हूं, देखें सबसे पहले आपको यहां पर name of post दिखेगा, मतलब कि यह post का क् हैं, मतलब कि आप जो फैकेंसी अपलाई करने जा रहे हैं, वो form का क्या नाम है, पोस्ट का डेट, यह सब आपके काम का नहीं, आपको कुछ काम का है, तो इसको थोरा से स्कीन को स्कॉल डाउन केज़ेगा, देखें आप पे important date दिया जाएगा, यह आपके काम का है, और application fee क कितना लग रहा है, यह आपके काम का है, तो यहाँ से जो भी information है, नीचे के तरफ वो सारे आपके काम का होता, देखें, application being मतलब कब से start हुआ, वो date है, last date कब तक है, वो आपको यहाँ पे दिखाएगा, और pay exam fee मतलब last date आपको exam fee करने का कब तक दिया गया है, वो आपको य यहाँ पे दिखा दिया आगा, कुछ अगर update आता है, तो वो, और merit list या result कब आएगा, तो यहाँ पे अभी दिखा रहा है, notify सुन, तो यहाँ से आके आप चेक कर सकते हैं, इस side में आपको applicant का fee मतलब कि अगर आप general OVC है, तो आपको कितना pay करना परेगा, इसे साब से आप अपना category के हिसाब से चेक कर सकते हैं, आपका fee, देखे, online transaction जो होता है, तो maximum के case में डेविट कार्ड या credit कार्ड लेही लेता और net banking, कई के की case में UPI भी accept करता है, तो अगर आप डेविट कार्ड या net banking यूज़ करते हैं, तो आप असानी से कर सकते हैं, और अगर आपके पा उसके बाद यहां पर आपको age limit देखेगा, कि आपका age कितना से कितना के बीच में होना चाहिए, वो check कर सकते हैं, और vacancy detail देखेगा, कितना post के लिए निकला है, और eligibility आपको यहां पर देखेगा, इससाब से आप अपना सारा information सबसे पहले यहां से check कर लेंगे, उसके बाद अगर बरे screen पर करना चाहते हैं, computer के तरह दिखना चाहते हैं, तो इसके लिए आपको यहां पर triple dot का option मिलेगा, तो आप इस triple dot पर आजाएंगे, थोड़ा से screen को scroll down कीजेगा, desktop mode का option आएगा, desktop side इस पर आप क्लिक कर लिजेगा, उसके बाद आपका जो यह page है, वेब page है, व रखेगा कुछ इस तरीके से, तो आपका जो यहां पर skin है, वो full skin पर आ जाएगा, जैसे यहां पर आप देख रहे हैं, तो यहां पर आप देख रहे हैं, कि full skin आ चुका है, तो यहां से नीचे skin को scroll down करेंगे, तो आपको लिंक सब मिलता जाएगा, तो जो लिंक था हमारा, वो लिंक मैं आपको ले के यहां पर दिखा दे रहा हूं, तो यहां से आप यह चेक कर सकते हैं, तो सबसे पहले आपको कोई भी form में registration का option मिलेगा, यह हमारा important some useful link पर आना है, आपको apply online का option दिख रहा है, तो इसमें सबसे पहले आपको registration करना है, फिर user ID और passport से आपको login करन है, तो देखें, मेरा जो यह link है, फिलाल यह open नहीं हो रहा है, क्योंकि इसका जो date है, वो expire हो चुका है, तो कई के case में server भी down रहता है, तो थोड़ा दिर बाद आपको यहां पर आना है, तो हम चलिए, कोई दूसरा सा जो है, हम यहां पर form देख लेते हैं, जिसका जो server है, वो काम करता हो, तो यहां पर देखें, एक जो link है, मेरे में यहां पर काम कर रहा है, मतलब कि अभी फिलाल वो link valid है, चल रहा है, तो यहां पर आपको अपना email id और अपना passport मांगा जा रहा है, login करने के लिए यहां पर आएंगे, तो यहां पर हम क्या करना है, सबसे पहले register क करेंगे यहां पर हम रजिस्टर हेइर पर क्लिक करते हैं यह उत्रहा खंड के एक फोर्म है उसके बारे में हम यहां पर बात करें तो यहां पर आपको देखे कुछ information है जो की आपको यहां पर पर फिल करना होता है जिसमें सबसे पहले आपको अपना कंडिट नेम, मोवाइल नमबर, इमेल आईडी, उसके बाद जेनरेट ओटीप आप फिल करेंगे, तो यह तीन चीज करने के बाद आपको next पे जाना है, step नमबर टू पे आपको देखें, आपको क्या फिल करना होगा, अपना address डीटेल करना होगा, जिसमें आप जो है, अपना address फिल क आप यहां पे दो-तीन चीज डालेंगे, आप अपना नाम, मोवाइल नमबर और इमेल आईडी, कई के case में अधार नमबर भी मांग लेता है, तो OTP verification के बाद आप कर लेंगे, तो आपका registration हो जाएगा, तो आप यहां से भी आगे process कर सकते हैं, नहीं तो आपको back आना है, य जो मैंने यह वाला बताया था, तो यहां से आप अपना email ID और जो passport बनाये थे, उसके साथ यहां से आप login पे जाएंगे, तो उसके बाद आपको जो है, यह सारे information जो है, फिल करना था, जो कि मैं आपको उपर में बता रहा था, step number 2 में आपको अपना पते का विवरन देना address step number 3 में कुछ और भी विवरन होगा, वो आपको फिल करना वहां से पढ़के आप करेंगे, step number 4 में आप जो है अपनी योगता देंगे, मतलब कि आपकी qualification detail क्या है, step number 5 में work experience डालना है, कई के form में होता है, work experience कई के form में नहीं होता है, तो अगर आप में नहीं होगा तो वो detail करनी आएगा, उसी तरह से यहां से अपना certificate अप्लोड करना होता है, जिसमें अगर जहां पे 12th का mark sheet रहेगा, तो उसके सामने आप 12th का mark sheet अप्लोड करेंगे, step number 7 में characteria detail कुछ फिल करना होता है, step number 8 में आपको review करने के लिए बोला जाता है, तो जब आप यह सारे चीज को फिल कर लेंगे, तो आगे का आपको step करना है, लेकिन इससे पहले मैं आपको बता दू, कि यहां पे आपको अपना photo या कोई भी document अप्लोड करने जाते हैं, तो कई form में size का problem होता है, उसका size होता है, वो लेता नहीं है, आपके photo का या कोई भी image का size है, वो form पे नहीं लेता है, तो चलिए मैं बताता हूँ कि उस photo का size आप कैसे resize करेंगे, तो इसके लिए आप अपने phone के play store में आ जाएंगे, और यहां से यह application डाउनलोड कर लेंगे, photo and picture resizer, देख लीजी इसका logo, तो यहां से इसको search करके, इसे download करके, इसे open करेंगे, चलिए यहां पे हम open करते हैं तो देखें, यहां से आपको option मिलता है, अपने photo को resize करने के लिए, तो आप इससाब से यहां से अपने photo को resize कर सकते हैं, तीसा नमर में आपको option मिलता है resize photo का, तो यहां से आप इस पे click करके, आप अपना photo select करके, आप अपने photo को कितने का आपको आपे मांग रहा है, प्राइज कर सकते हैं उसके बाद इस फ़ॉर्म में जो है अपना फोटो या कोई भी डॉकॉमेंट जो है अप्लोड कर सकते हैं जब आप अपना डॉकुमेंट और फोटो से सारा सब्सक्राइब मेरे सब्सक्राइब हो जाके बोटेश टार रहे exacerbid आपके मेरे सब्सक्राइब लेता इस सब्सक्राइब हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में बहुत ही जल्ब